जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का जो सेशन है दोस्तों, ये देखिए दिसंबर 2023 का Partiyogita darpan सेशन लेके आए हैं, जिसमें यह टॉपिक नंबर थ्री है दोस्तों, है ना। इससे पहले मैंने दो टॉपिक करा दिया है, यदि आप नहीं देखें दोस्तों जरूर देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये करंट अफेयर के माध्यम से, है ना। पहला टॉपिक जो था दोस्तों राष्ट्रीय तथ्य और अंतर्राष्ट्रीय तथ्य मैंने कवर कराया, और दूसरा जो तत्, जो दूसरा सेशन था मेरा वो सार संग्रह कंप्लीट कराया, जिसमें 130 क्वेश्चन रहता है ना दोस्तों, जीके जीएस वाला। और थर्ड जो सेशन होने वाला है दोस्तों यह राष्ट्रीय घटनाक्रम होने वाला है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है यह सेशन। आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। और जब ये सेशन खत्म हो जाएगी ना दोस्तों, उसके बाद हम एक मास्टर वीडियो लेके आएंगे आप लोग के लिए, है ना। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और मास्टर वीडियो तो हर मंथ का भी लाते हैं। इससे पहले हमने नवंबर मंथ का भी करा दिया है मास्टर वीडियो, यदि आप नहीं देखे तो प्लेलिस्ट मेरा चेक कीजिए, वहाँ पे बना हुआ है ना। तो आइए इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं, अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक। तो देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं राष्ट्रीय घटनाक्रम पे, है ना दोस्तों। इसमें हम लोग टॉपिक वाइज इसको कवर करते हैं पूरे करंट अफेयर को, जिसमें पहला से क्या बनता है दोस्तों कि समलैंगिक विवाहों को कानूनी मान्यता नहीं दिया गया है। यह कौन फैसला लिया है? सर्वोच्च न्यायालय लिया है ना दोस्तों। सुप्रीम कोर्ट इसमें फैसला लिया है कि समलैंगिक जो विवाह है उसको कानूनी मान्यता नहीं दिया जाएगा। तो आइए इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में पढ़ देखिए, समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता नहीं, सर्वोच्च न्यायालय का यह फैसला है। और यह फैसला कब सुनाया गया है? तो यह फैसला बता दें आपको 17 अक्टूबर 2023 को सुनाया गया है ना। यह सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा सुनाया गया है 17 अक्टूबर को। और इसमें बताए दोस्तों, यह जो है संविधान पीठ ने चार अलग-अलग फैसले में इस मामले में लिखे हैं, लेकिन एकमत फैसले में कहा है कि ऐसे जोड़ों के लिए कानून बनाना और मान्यता देना केवल संसद या विधानसभाओं का ही अधिकार है। इस मामले में सिर्फ और सिर्फ अधिकार किसको है? सांसद या विधानसभाओं का ही है। इसके साथ ही पीठ ने यह भी समलैंगिक विवाहों को कानूनी मान्यता प्रदान करने के लिए विधायक को निर्देश देने के अदालतों के अधिकार क्षेत्र से बाहर है, यह कहा है। इसके साथ ही बता दें आपको कि 3-2 के बहुमत के फैसले में शीर्ष अदालत ने कहा कि ऐसे जोड़ों को बच्चा गोद लेने का भी अधिकार नहीं है ना। यानी कि जो समलैंगिक लोग हैं वो विवाह यदि करना भी चाहते हैं तो वो तो पहले कानूनी मान्यता उनको नहीं है, और सेकंड में यदि वो किसी को गोद लेना चाहते हैं तो वो भी उनको अधिकार में नहीं है, उनको गोद नहीं दिया जाएगा, है ना। अगला देखिए पॉइंट्स इसमें क्या बनता है कि चीफ जस्टिस जो है डी वाई चंद्रचूड़ और justice Sanjay Kishan Kaul, justice S Ravindra Bhat और जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस पी एस नरसिम्हा जो है ये 5 सदस्यीय संविधान पीठ हुआ है, ठीक है ना, जिसमें से 3 जो है पक्ष में आया है और 2 विपक्ष में आया है।
देखिए एक सम ये जो हुआ है ना यहाँ पे, तो ये बता दें कि पर सहमति थी कि कानून समान लिंग वाले जोड़ों के विवाह के अधिकार को कानूनी मान्यता नहीं देगा। पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने विशेष विवाह अधिनियम के तहत समलैंगिक विवाह के अधिकार को मान्यता देने की मांग करने वाली 21 याचिका पर यह फैसला सुनाया है। कितना दोस्तों, 21 याचिका पे यह फैसला सुनाया है। और यह बता दें कि कुछ जो सामाजिक कार्यकर्ता और संगठन शामिल थे, अप्रैल से अब मार्च से अप्रैल 2023 में दोनों पक्षों की ओर से 10 दिन तक चली बहस के बाद यह फैसला 11 मई को सुरक्षित रखा गया और 17 अक्टूबर को इसे सुनाया गया सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। और नेक्स्ट जो बनता है दोस्तों, यह जो है त्रिपुरा के दो आतंकी संगठन जो है कौन कौन है दोस्तों, तो एक है एन एल टी एफ है, एन एल टी एफ, और दूसरा जो है ए टी टी एफ पर प्रतिबंध की अवधि अब कितना बढ़ा दिया गया है, पाँच वर्ष और उसमें वृद्धि कर दिया गया है। तो इसके बारे में हम लोग जानते हैं दोस्तों। देखिए त्रिपुरा में सक्रिय दो विद्रोही गैर कानूनी समूहों और गैर कानूनी समूहों जैसे national liberation front, front of Tripura, ये एन एल एफ टी का फुल फॉर्म है दोस्तों। क्या है इसका full form, national liberation front of Tripura, है ना। और दूसरा का क्या नाम है, all Tripura tiger force, A T T F, इसका फुल फॉर्म है। इनकी गुटों और छ जो है घरों की गैर कानूनी घोषित करते हुए गृह मंत्रालय ने इन, इन आरोपित प्रतिबंधी, इन आरोपित प्रतिबंध को पाँच पाँच वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। और राष्ट्र विरोधी गतिविधियों के लिए इन दोनों संघों जो है गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम 1967, unlawful activities prevention act U A P A का फुल फॉर्म है अनलॉ एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, यह धारा तीन के तहत किया गया है। धारा तीन के तहत यह पहली बार उन्नीस सौ संतानवे में प्रतिबंधित किया गया था, है ना दोस्तों। इससे पहले मतलब एक बार और किया जा चुका है, पहली बार उन्नीस सौ संतानवे में प्रतिबंधित किया गया था। इस प्रतिबंध पर 4 अक्टूबर 2018 से 5 वर्ष के लिए बढ़ाया गया था और गृह मंत्रालय के 3 अक्टूबर 2023 की अधिसूचना के द्वारा दोनों समूह जो है एसोसिएशन पर आरोपित प्रतिबंध को 5 वर्ष और पुनः बढ़ा दिया गया है इस पे, यानी कि यह कब से चल रहा है दोस्तों, उन्नीस सौ संतानवे से इसे प्रतिबंधित किया जा रहा है। गृह मंत्रालय की अधिसूचना में कहा गया है कि इन दोनों संघों का मकसद जो था, यह मकसद इनका क्या था कि पूर्वोत्तर राज्य के अन्य जो है सहस्त्र अलगाववादी संगठनों के साथ मिलकर हथियारों के बल पर त्रिपुरा को भारत से अलग करके एक अलग राष्ट्र स्थापना करने की इन दोनों की साजिश है ना। तो मंत्रालय ने कहा है कि हिंसक और विध्वंसक गतिविधियों से शामिल कर रहे इन समूहों के द्वारा सरकार के अधिकार को कमजोर किया जा रहा है और अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए लोगों के बीच आतंक व हिंसा इनके द्वारा फैलाई जा रही है। अधिसूचना में यह भी कहा गया है कि यह संघ जो है नागरिकों, पुलिस सुरक्षा बलों के कर्मियों की हत्या में शामिल रहते हुए व्यवसायी एवं जनता से धन की जबरन वसूली में भी संलग्न है। इनके अतिरिक्त जो है एन एल टी एफ और ए टी टी एफ के लोगों की ट्रेनिंग, हथियार व गोला बारूद आदि खरीद के उद्देश्य से पड़ोसी देश में भी शिविरों की स्थापना की बात भी अधिसूचना में कही गई है। यानी कि ये दो जो संगठन है ये पड़ोसी राज्य में भी वहाँ पे जाके अपना संगठन को स्वामित्व देते हैं, तो वहाँ से पता भी चला है, ठीक। और इनका जो संगठन, इनका मकसद जो था कि त्रिपुरा राज्य को भारत देश से अलग करने का इनका मकसद था, लेकिन उसे फिर से नाकाम कर दिया गया है। देखिए, उल्लेखनीय है कि unlawful on unlawful activities prevention act 1967 की धारा तीन के तहत 14 संघों पर प्रतिबंध आरोपित किया है। कितने पर, कितने संघों पर किया गया है दोस्तों? 14 संघों पर, है ना। इनकी सूची बॉक्स में दर्शाई गई है, नीचे आपको दिखाएँगे हम अभी। जबकि आतंकी गतिविधियों में लिप्तता के लिए यह अधिनियम की धारा 15 के तहत 44 संगठनों को आतंकी संगठन घोषित करते हुए प्रतिबंधित किया गया है। अभी वर्तमान में तो 14 किया गया है, ये 14 यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, जो गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम 1967 के धारा 3 के तहत गैर कानूनी घोषित किया गया है एसोसिएशन को। यहाँ पे देख सकते हैं, declared unlawful association under section three of the unlawful activities prevention act 1967। यहाँ पे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे नाम दिया है ऑर्गेनाइजेशन का, देख सकते हैं। यहाँ पे पहला है students Islamic movement of India, यानी एस I am आई, है ना। नेक्स्ट क्या है, यू एल एफ ए, फिर क्या है एन डी एफ बी। इसमें चौदह संगठन दिए हैं, ऐसे टोटल जो है दोस्तों चौवालीस है, लेकिन यहाँ पे वर्तमान में जो चौबीस दिया हुआ है, ठीक। नेक्स्ट क्या बनता है, तो देखिए नेक्स्ट जो है दोस्तों आपका बहत्तर वर्ष के बाद, कितने दोस्तों, सेवेंटी टू ईयर्स के बाद भारतीय वायुसेना का नया ध्वज मिल गया है। फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं भारतीय वायुसेना को नया ध्वज मिल गया है, ठीक। यह आठ अक्टूबर को जो है, आठ अक्टूबर को दोस्तों वायुसेना दिवस मनाया जाता है। इनकी स्थापना कैमा दोस्तों नाइन्टी वन में स्थापना दिवस पर जो है वर्षगांठ पे बहत्तर वर्ष के अंतराल के बाद वायुसेना को वायुसेना को उसका नया ध्वज मिला है। इसका अनावरण कौन किए हैं, तो यह जो देख रहे हैं दोस्तों यह कौन है, तो वायुसेना के अध्यक्ष जो है air chief marshal V R Chaudhari हैं। आठ अक्टूबर 2023 को प्रयागराज में जो है बमरौली स्थित वायुसेना के मध्य कमान मुख्यालय में जो है C D S general Anil Chauhan की उपस्थिति में यह किया गया है ना। यहाँ पे देख सकते हैं पूरे नीले कलर का है दोस्तों, ठीक है। तो ये तो वायुसेना का होता ही है नीला कलर। यहाँ पे देख सकते हैं अशोक स्तंभ, और यहाँ पे हमारा तिरंगा है दोस्तों, और ये है यह जो है दोस्तों अशोक स्तंभ व शेर व देवनागरी लिपि, इसके पूरे प्रतीक हम आपको बताते हैं। देखिए नीले रंग के ध्वज में सबसे ऊपर दाएं कोने पे, यहाँ पे देखिए दाएं कोने पे जो दोस्तों दाएं कोने पर भारतीय वायुसेना के लोगो लगा हुआ है, ठीक, प्रतीक चिन्ह क्रेस्ट को जोड़ा गया है, जिसके शीर्ष पर भारत के राज्य चिन्ह जो अशोक स्तंभ के शेर व देवनागरी लिपि में लिखे सत्यमेव जयते अंकित है ना। लोगों में लोगों में जो यहाँ पे ये लोगो है दोस्तों, इस लोगो में हल्के नीले रंग का एक वलय हिमालय ईगल को दर्शाते हुए जिस पर भारतीय वायुसेना लिखा है। भारतीय वायुसेना का आदर्श वाक्य क्या है, तो देखिए इसका आदर्श वाक्य क्या है, नभ स्पर्श दीप्तम, यानी इसका मतलब क्या होता है दोस्तों जानते हैं हम लोग। ईगल के नीचे देवनागरी में सुनहरे अक्षरों में अंकित है। इस आदर्श वाक्य का इसके बारे में बता दें, आदर्श वाक्य जो है यह भागवत गीता के अध्याय ग्यारह के श्लोक चौबीस में लिखा गया है। यह है ना, क्या है, नभ स्पर्श दीप्तम। इसका अर्थ क्या होता है, वैभव के साथ आकाश को छुओ, है ना, touch the sky with glory. नए ध्वज में भी दाईं ओर नीचे वायुसेना का गोला यहाँ पे गोल निशान है, यहाँ पे देख सकते हैं गोल निशान है, और ऊपर बाएं कोने पर तिरंगा का झंडा है, यहाँ पे बाएं ओर तिरंगा का झंडा देख रहे हैं, है ना। यह ब्रिटिश शासन के दौरान भारतीय वायुसेना को रॉयल इंडिया एयरफोर्स कहा जाता था। इसको क्या कहा जाता था दोस्तों, ब्रिटिश शासन में इसे कहा जाता था रॉयल इंडिया एयरफोर्स कहा जाता था। अब जो है आर आई ए एफ के ध्वज के ऊपर जो है बाईं ओर अंग्रेजी झंडा यूनियन जैक बना हुआ था। स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे के यूनियन जैक के स्थान पर तिरंगा झंडा लगा दिया गया है और नया ध्वज बनाया गया है। और बहत्तर वर्ष बाद अब नया ध्वज भारतीय वायुसेना को फाइनली मिल गया है। नेक्स्ट जो है दोस्तों, यह जो है बिहार में जातिगत गणना के आंकड़े जारी किए गए हैं। यह देखिए बिहार में जनवरी से मई तक के दौरान कराए गए जाति आधारित सर्वे का रिपोर्ट जो है कब जारी किया गया है, दो अक्टूबर दो हज़ार तेईस को गांधी जयंती के दिन पर यह जारी किया गया है ना। यह गणना में पूरे बिहार की जनसंख्या कितना है दोस्तों, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस बिहार की कुल जनसंख्या अभी दर्शाई गई है तेरह करोड़ सात लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ दस है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों for B S S C, B P S C है ना, और बिहार सचिवालय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये तेरह करोड़ सात लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ दस पाई गई है टोटल बिहार की जनसंख्या, जिसमें जिसमें बिहार में रहने वाले बारह करोड़ समथिंग आए हैं और बिहार से बाहर रहने वाले तिरपन लाख लोग आए हैं ना। देखिए इसका पॉइंट्स क्या बनता है कि गणना रिपोर्ट के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या में पुरुषों की जनसंख्या छः लाख रही है और महिलाओं की भी छः लाख के करीब में रही है और अन्य संख्याएं बहत्तर बिरासी हजार रहा है। तो देखिए प्रति हजार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रति हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या कितना पाया गया है तो नौ सौ तिरपन पाया गया है, यानी एक हजार पुरुष पे महिलाएं की संख्या कितनी है, मात्र नौ सौ तिरपन है, है ना दोस्तों। एक हजार पुरुष पे नौ सौ तिरपन महिलाएं।
जातिगत गणना रिपोर्ट के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या में पिछड़ा वर्ग जो है कितना है, सत्ताईस दशमलव एक तीन प्रतिशत है ना, और अत्यंत पिछड़ा वर्ग कितना है दोस्तों, छत्तीस प्रतिशत है। एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास जो है यह छत्तीस प्रतिशत लगभग है। अनुसूचित जाति और जनजाति कितना है, उन्नीस दशमलव छः पाँच प्रतिशत है, और अनुसूचित जनजाति कितना है तो एक दशमलव छः आठ प्रतिशत। वहाँ सामान्य रक्षित वर्ग की जनसंख्या कुल जनसंख्या कितना है, पंद्रह दशमलव पाँच दो प्रतिशत है। यहाँ पे एक आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो तालिका में देख सकते हैं दोस्तों, कुल जनसंख्या में विभिन्न वर्गों में जनसंख्या विभक्त है। यहाँ पे देखिए कौन कितना आंकड़े में है कि पिछड़ा वर्ग कितना है दोस्तों, यहाँ पे प्रतिशत में सीधे देख सकते हैं आप। यदि आंकड़ा देखना चाहते हैं तो आंकड़ा भी देखिए, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट प्रतिशत रहता है, है ना। तो पिछड़ा वर्ग में कितना प्रतिशत है दोस्तों, लगभग सत्ताईस प्रतिशत है, पूरे सत्ताईस प्रतिशत। और अत्यंत पिछड़ा वर्ग छत्तीस प्रतिशत। अनुसूचित जाति कितना है दोस्तों, तो उन्नीस, लगभग बीस प्रतिशत के करीब में है। और अनुसूचित जनजाति जो है दोस्तों यह लगभग कितना है, डेढ़ प्रतिशत से ज़्यादा, वन पॉइंट सिक्स प्रतिशत है दोस्तों। अनारक्षित कितने हैं, तो यह पंद्रह प्रतिशत है अनारक्षित, है ना। देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या बनता है कि धर्मों एवं पंथों की गणना इस जातिगत गणना के लक्ष्य से नहीं थे, किंतु इसके बिना जाति व उपजातियों की वास्तविक संख्या निर्धारित नहीं हो सकती थी। इस गणना के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या में बेरासी प्रतिशत जनसंख्या वहाँ बहुसंख्यक हिंदू का है और 18 प्रतिशत जनसंख्या अल्पसंख्यकों की है। गणना के अनुसार 18 प्रतिशत जो है अल्पसंख्यकों में से सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत अकेले मुसलमानों की है, जबकि जीरो दशमलव तीन जीरो प्रतिशत सिख, ईसाई, बौद्ध और जैन शामिल है ना। धर्म के आधार पर जनसंख्या के आंकड़े अग्रलिखित है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे धर्म के आधार पर बिहार की जो है जनसंख्या यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा हिंदू लगभग बेरासी प्रतिशत है दोस्तों ना। उसके बाद है इस्लाम लगभग अठारह प्रतिशत, उसके बाद ईसाई, फिर सिख, फिर बौद्ध। ये क्रम भी पूछता है दोस्तों, तो बहुत महत्वपूर्ण है ये क्रम याद करना। पहला हिंदू, दूसरा इस्लाम, तीसरा ईसाई, चौथा सिख, पांचवा बौद्ध, छठा जैन, सातवां अन्य धर्म और आठवां कोई धर्म नहीं है ना। एक और पॉइंट से इसमें क्या है बना कि जाति आधारित गणना में एक जानकारी यह भी आई है कि राज्य में विभिन्न जाति उपजातियों की संख्या 215 है ना। इसमें से केवल 25 जातियां ऐसी है जिनकी आबादी एक प्रतिशत से अधिक है। इस प्रकार 190 जातियां इस श्रेणी की है जिनकी संख्या एक प्रतिशत से भी कम है। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों कि बिहार में जातिगत गणना में जो 215 जातियां पाई गई हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो है चौदह दशमलव दो छः प्रतिशत यादव की है ना। सबसे ज़्यादा लगभग पंद्रह प्रतिशत के करीब में यादव है गणना की गई है, जबकि ब्राह्मण कितना है दोस्तों लगभग चार प्रतिशत और राजपूत यह भी लगभग साढ़े तीन प्रतिशत, मुसहर तीन प्रतिशत, कुर्मी लगभग दो प्रतिशत है ना, काश्यत भी है ऐसे।
यहाँ पे देख सकते हैं इसका तालिका दिया हुआ है कि यादव है चौदह प्रतिशत, फिर रविदास है, कुशवाहा है, ब्राह्मण है, है ना, इसे पूरा बांटा हुआ है दोस्तों। पूरे देश में कहीं भी 1931 के बाद जाति सर्वे के आंकड़े नहीं आए हैं। बिहार में जातिगत गणना के पूरे प्रकाशित होने पर इस कार्य में लगी हुई टीम टीम को बधाई देते हुए मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने कहा है कि इस गणना से न केवल जाति के बारे में बल्कि सभी आर्थिक स्थिति संबंधी जानकारी सामने आई है। अगला पॉइंट क्या है कि मध्य प्रदेश, राजस्थान व छत्तीसगढ़ सहित पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव नवंबर 2023 में संपन्न है ना। देखिए इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि पांच राज्य कौन कौन है, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और मिजोरम। ये पांच राज्य में विधानसभाओं के नए चुनाव होंगे। कब से कब तक दोस्तों? तो सात से तीस नवंबर तक के दौरान ये होंगे, ठीक है। आइए इसके बारे में हम लोग जानते हैं पूरे इंपॉर्टेंस। देखिए यह 9 अक्टूबर 2023 को की गई। इसके साथ ही आदर्श चुनाव संहिता इन राज्यों में लागू कर दिया गया है ना। आदर्श चुनाव संहिता जो है लागू कर दिया। घोषित कार्यक्रम के अनुसार छत्तीसगढ़ की 90 सदस्यीय विधानसभा के लिए मतदान दो चरण में हुए हैं, है ना। छत्तीसगढ़ में कुल कितने सदस्य विधानसभा है दोस्तों? तो 90 है ना, जिसमें कितने चरणों में हुआ है? दो चरणों में हुआ है। बस इतना ही याद रखिए, इतना ही इंपॉर्टेंस है ना। कब हुआ है उतना नहीं पूछता, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसमें सदस्यीय विधानसभा की संख्या कितनी है टोटल, तो टोटल 90 है, जिसमें से बता दें आपको दोस्तों यह दो चरणों में हुआ है इस 90 सीटों के लिए, ठीक। और आगे आइए, नेक्स्ट जो राज्य है यह है मिजोरम, है ना। मिजोरम में जो है दोस्तों 40 सीटों पे हुआ है मतदान किया गया है। यह कितने चरण में किया गया है? मात्र एक चरण में किया गया है ना। और मध्य प्रदेश के बारे में अब जानते हैं हम लोग, दो राज्य के बारे में देखें। अब मध्य प्रदेश जो है विधानसभा की 230 सीटों पर किया गया है। यह जो है यह कितने चरणों में किया गया है दोस्तों? तो यह जो है एक ही चरण में किया गया है। मध्य प्रदेश में मात्र एक ही चरण में किया गया है 230 सीटों के लिए। उसके बाद आता है राज्यसभा विधानसभा में जो है लगभग 200 सीट, लगभग नहीं पूरे 200 सीट है। इसके लिए दोस्तों यह भी जो है एक ही चरण में किया गया है 23 नवंबर को। और तेलंगाना विधानसभा में दोस्तों सभी 119 सीट के लिए मतदान एक ही चरण में हुआ है। मात्र दो चरण में कौन से राज्य का हुआ है दोस्तों? तो यह हुआ है छत्तीसगढ़ का मात्र हुआ है। यह याद रखिएगा, 90 सदस्यीय विधानसभा के लिए दो चरण में हुआ, नहीं तो और जितने चार राज्य बच गए वो दोस्तों सिर्फ एक ही चरण में हुआ है, है ना। एक छत्तीसगढ़ को छोड़कर राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, मिजोरम ये सभी इसकी विधानसभाएं मात्र एक चरण में हुआ है। छत्तीसगढ़ का दो चरण में हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं एक डायग्राम के अकॉर्डिंग विधानसभा चुनाव कार्यक्रम 2023 का छत्तीसगढ़ का पहला चरण, दूसरा चरण, लेकिन मिजोरम, राजस्थान, मध्य प्रदेश और तेलंगाना का मात्र एक एक चरण हुआ है। यहाँ पे टोटल, यहाँ पे पहला चरण 20 सीट का, फिर दूसरा 70 सीट का, ये टोटल इसका 40 के 40। मध्य प्रदेश का टोटल 230 सीट, राजस्थान का टोटल 200 और तेलंगाना का टोटल 119 सीट के लिए हुआ था।
देखिए देश में अगला पॉइंट्स क्या बनता है कि देश में सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज जो है कहाँ पे फहराया गया है, तो इसके बारे में हम लोग जानते हैं। आपको पता है दोस्तों, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, नहीं पता है तो आइए इसको पढ़ते हैं हम लोग। देश में सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज जो है अमृतसर में अटारी सीमा पर 418 फुट ऊंचे पोल पर लहराया गया है। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के द्वारा स्थापित इस राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मंत्री श्री नितिन गडकरी ने 19 अक्टूबर 2023 को किया। इससे पहले पूर्व अटारी सीमा पर 360 फीट ऊंचे पोल पर राष्ट्रीय ध्वज मार्च 2017 में स्थापित किया गया था, किंतु बाद में पाँच माह बाद अगस्त माह में पाकिस्तान ने अटारी से लगे वाघा वाघा क्षेत्र में 400 फुट ऊंचे पोल पर राष्ट्रीय ध्वज स्थापित कर दिया। अटारी सीमा पर राष्ट्रीय ध्वज प्राधिकरण के द्वारा नया नया स्थापित राष्ट्रीय ध्वज पाकिस्तान के ध्वज से 18 फीट ज़्यादा ऊंचा है। 418 फुट लंबे इसके पोल की ऊंचाई लगभग 40 मंजिले भवन जितनी है।
मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ध्वज के पोल पर जो है चौकसी व्यवस्था यानी सर्वेलेंस सिस्टम भी तैनात। नेक्स्ट जो है दोस्तों कि राजस्थान में तीन नए जिलों का गठन की मुख्यमंत्री की घोषणा की गई है ना। राजस्थान में चुनावी सरगर्मियों के बीच तीन नए जिलों का गठन घोषणा मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने 6 अक्टूबर 2023 को जयपुर में एक गो सेवा सम्मेलन में बोलते हुए प्रस्तुत किए हैं, प्रस्तावित किए हैं। नए जिला कौन कौन है देखिए, सुजानगढ़ है, मालपुरा है और कुचामन है। ये तीन जिला को बढ़ाकर अब जो है टोटल राजस्थान में कितने जिले हो गए हैं, टोटल अब तिरपन हो गए हैं। पहले कितने थे दोस्तों, पचास था, अब कुल संख्या इसकी तिरपन हो गई है मुख्यमंत्री के द्वारा नए जिले गठन करने के बाद, है ना। यह जो है घोषणा चुनावी माहौल के चुनावी आचार संहिता लागू होने से पहले ही कर दिया गया था। उपयुक्त घोषणा से छः महीना छः माह पूर्व ही राम लुभाए समिति की सिफारिश का हवाला देते हुए राज्य में 19 नए जिलों के गठन की घोषणा मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने मार्च 2023 में की थी। इन उन्नीस का औपचारिक गठन सरकार ने 7 अगस्त 2023 को कर दिया था। इससे राज्य में जिलों की कुल संख्या 50 हो गई थी और तीन नए जिलों का और गठन करके अब टोटल जो है तिरपन हो गया है। तीन नए जिलों के गठन की घोषणा करते हुए इसके लिए भी राम लुभाए लुभाए कमेटी के पर प्रस्ताव का उल्लेख मुख्यमंत्री ने किया। अब टोटल कितने हैं राजस्थान में जिलों की संख्या, तिरपन है दोस्तों, है ना। नेक्स्ट पॉइंट क्या बनता है कि भारतीय सेना के लिए जो है प्रोजेक्ट उद्भव, या भारतीय सेना के लिए प्रोजेक्ट उद्भव क्या है इसके बारे में देखिए कि देश की हजारों वर्ष पुरानी सांस्कृतिक विरासत में अंतर्हित सैन्य प्रणालियों, शासन। प्रोजेक्ट उद्भव के लंच के अवसर पर रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह के साथ थल सेना जनरल मनोज पांडे, वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari यहाँ पे सभी शामिल हैं।
ये कौशल व युद्ध कला तथा चाणक्य व तमिल दार्शनिक जो है तिरुवल्लूर के द्वारा लिखित तमिल ग्रंथ तिरुवल तिरु तिरुवकलुरु तिरुवकलुरल के ज्ञान सहित विभिन्न ऐतिहासिक रचनाओं में युद्ध कला संबंधी ज्ञान का विदोहन करने के साथ साथ चोलों के साम्राज्य जो है चंद्रगुप्त मौर्य व अशोक के आदि सम्राटों के सैन्य अभियानों आदि के अध्ययन कर सेना के लिए आधुनिक सुरक्षा चुनौती के लिए उनके लाभ उठाने के लिए एक प्रोजेक्ट उद्भव की शुरुआत रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने 21 अक्टूबर 2023 को नई दिल्ली में भारतीय जो सैन्य विरासत महोत्सव के उद्घाटन के अवसर पर किए हैं। भारतीय सेना व United Service Institution of India USI की साझेदारी में लॉन्च किया गया है। यह प्रोजेक्ट के तहत भारतीय सेना प्राचीन ग्रंथों के माध्यम से युद्ध कला, कूटनीति व राजनीति को नए सिरे से देखने एवं समझने का इरादा रखती है। प्रोजेक्ट में सहयोगी की भूमि में भूमिका में शामिल United Service Institution of India New Delhi स्थित एक थिंक टैंक है जो राष्ट्रीय सुरक्षा एवं रक्षा सेवाओं पर केंद्रित कार्यों के लिए जाना जाता है। तो यह है प्रोजेक्ट भारतीय सेना के लिए प्रोजेक्ट उद्भव। नेक्स्ट जो आता है दोस्तों पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट जो है यह गगनयान की तैयारी का से संबंधित है। तो देखिए गगनयान जो है दोस्तों चंद्रयान के जाने के बाद देखिए गगनयान की तैयारी के सिलसिले में टेस्ट व्हीकल जो है orbit mission one T V D one सफल हुआ है। देखिए मनुष्य को अंतरिक्ष में भेजने के भारत के महत्वाकांक्षी गगनयान मिशन के तहत सभी आवश्यक उपकरणों के साथ पहली परीक्षण उड़ान टी वी डी वन यानी test vehicle orbit mission one इक्कीस अक्टूबर 2023 को सफल रही है। एक क्रू एस्केप सिस्टम के साथ एक क्रू मॉडल सी एम को अंतरिक्ष में भेज भेजकर वापस सुरक्षित पृथ्वी पर लाने का परीक्षण इसके तहत किया गया है ना। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से उड़ान भरने में लगभग इकसठ दशमलव एक सेकेंड के बाद ही ग्यारह दशमलव आठ किलोमीटर की ऊंचाई पर रॉकेट से सी ई एस अलग हो गया। इससे छः किलोमीटर आगे सत्रह किलोमीटर की ऊंचाई पर क्रू स्कोप सिस्टम से क्रू मॉड्यूल अलग हो गया और क्रू मॉड्यूल की पृथ्वी की ओर वापस शुरू हुई है ना, वापसी शुरू हुई है। पैराशूट खोलने के बाद सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लगभग 10 किलोमीटर दूर बंगाल की खाड़ी में उतरे क्रू मॉडल को नेवी की यूनिट ने खोजकर पोत पर सुरक्षित पहुंचाया है। इस प्रकार इसरो के गगनयान मिशन की यह पहली यह पहली जो है आठ मिनट आठ सेकेंड की परीक्षण उड़ान थी, जिसे test vehicle orbit mission one यानी test vehicle orbit mission one नाम दिया गया है। सफल रही गगनयान की मानव रहित पहली उड़ान 2024 में तथा मानव युक्त उड़ान 2025 में संभावित है ना, जिसमें तीन अंतरिक्ष यात्रियों के दल को 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की कक्षा में भेजा जाना है। इसकी तैयारी के लिए T V one D T V D one की तर्ज पर T V D two, T V D three व टी वी डी फोर परीक्षण उड़ान सभी अभी जो है संपन्न की जाएगी। टेस्ट व्हीकल जो डेवलपर फ्लाइट है टी वी डी वन इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को उपयुक्त उड़ान के बाद आठ प्रातः आठ बजे होनी थी, सुबह में होनी थी, किंतु किसी तकनीकी कठिनाई के कारण यह दोबारा विलुप्त दोबारा विलंबित हुआ। तकनीकी खामियों को दूर करने के बाद यह सुबह दस बजे शुरू की गई। इस उड़ान की सफल से गगनयान मिशन का एक महत्वपूर्ण पड़ाव भारत ने पार कर लिया है। इस उड़ान के मुख्य उद्देश्य जो है क्रू एस्केप सिस्टम को टी वी डी वन से अलग कर क्रू मॉड्यूल को पृथ्वी पर सुरक्षित वापस का परीक्षण करना था। इस प्रकार जो है इक्कीस अक्टूबर 2023 को टेस्ट फ्लाइट जो है orbit mission T V D one के तीन भाग थे। पहला सिंगल इंजन रॉकेट, अंतरिक्ष यात्रियों के रहने के लिए क्रू मॉड्यूल तथा सिस्टम में खराबी आने की स्थिति में क्रू मॉड्यूल में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों को सुरक्षित धरती पर लाने वाला सिस्टम क्रू एस्केप सिस्टम। तो गगनयान टी डी वन परीक्षण उड़ान की सफलता का सराहना करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि यह परीक्षण प्रक्षेपण हमें भारत के मानव रहित अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम गगनयान को साकार करने की दिशा में एक कदम और आगे की ओर ले जा रहा है। इसरो के वैज्ञानिकों को इसके लिए प्रधानमंत्री ने बधाई दी। गगनयान मिशन के तहत उपयुक्त परीक्षण उड़ान दो माह पूर्व चंद्रयान तीन व आदित्य एल वन के सफलता के उत्साहित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 2035 तक अंतरिक्ष में भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन की स्थापना करने तथा 2040 तक चंद्रमा पर पहले भारतीयों को भेजने सहित नए महत्वाकांक्षी लक्ष्य अब भारत को रखना चाहिए ना। तो 2035 तक वहाँ पे क्या होगा दोस्तों, स्टेशन बनने वाला है। 2040 में, 2040 में दोस्तों वहाँ पे मानव भेजे जाएंगे चंद्रमा पे, है ना। नेक्स्ट पॉइंट क्या बनता है दोस्तों, देखिए नेक्स्ट जो बनता है विशाखापत्तनम श्रेणी का चौथा युद्धपोत इम्फाल नौसेना में शामिल हुआ है। देखिए भारतीय सेना की शक्ति में और वृद्धि हुई है अक्टूबर 2023 में। इस समय हुई जब प्रोजेक्ट पंद्रह बी श्रेणी का गाइडेड मिसाइल जो है डिस्ट्रॉयर इम्फाल इसे सौंप दिया गया है। इसका नाम क्या है दोस्तों? पंद्रह बी श्रेणी का जो है गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयड इम्फाल, इसका नाम है destroyer Imphal. Mazagon dock ship builders limited के द्वारा निर्मित यह युद्धपोत, जिसे विशाखापत्तनम श्रेणी के युद्धपोत के रूप में भी जाना जाता है, भारत में निर्माण सबसे बड़े विध्वंसक युद्धपोत में से एक है। इसकी कुल लंबाई कितनी है दोस्तों? एक सौ चौंसठ मीटर है। विस्थापन क्षमता जो इसका कितना है? पैंसठ सौ टन, पचहत्तर सौ टन से भी अधिक है। और यह सतह पर, सतह से सतह पर मार करने वाली सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइलों, सतह से सतह पर मार करने वाली सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइलों तथा सतह से सतह, सतह से हवा मध्यम दूरी तक मार करने वाली बराक एट मिसाइलों से यह लैस है। समुद्र के भीतर युद्ध क्षमता के लिए पनडुब्बी रोधी स्वदेशी हथियार व सेंसर इस पर तैनात है तथा यह दो हेलीकॉप्टरों से सुसज्जित है। प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत नौसेना को मिला यह तीसरा युद्धपोत है। इस श्रेणी का पहला युद्धपोत विशाखापट्टनम 21 अक्टूबर 2021 को नौसेना को सौंपा था, जबकि दूसरा युद्धपोत मर्मुगांव 18 अक्टूबर 18 दिसंबर 2022 को नौसेना को सौंप दिया गया था। इम्फाल इस श्रेणी का तीसरा युद्धपोत है जिसे 20 अक्टूबर 2023 को नौसेना को सौंप दिया गया है, जिसमें बहत्तर प्रतिशत स्वदेशी सामग्री का इस्तेमाल किया गया है। नौसेना का ऐसा पहला युद्धपोत जिसे भारत, जिस पर महिला नौसैनिकों के लिए भी आवासीय व्यवस्था है, रहने की व्यवस्था है। इस श्रेणी का चौथा और अंतिम युद्धपोत कौन है? सूरत है, है ना, जिसका जलावतरण 17 मई 2022 को किया गया था तथा जिस पर कार्य अभी भी चल रहा है ना दोस्तों। तो ऐसे हम लोगों ने राष्ट्रीय घटनाक्रम को कंप्लीट किया। फिर हम लोग नेक्स्ट सेशन जो आएगा मेरा वो अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम लेकर आने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल पर नए बने रहिएगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा।